यहाँ मैंने बटर और Peanut बटर दोनों डाल के फेंट ली थी एक मिनट। इसके बाद मैं यहाँ डालूँगी गुड़ की पाउडर यानी जागड़ी की पाउडर। सॉरी दोस्तों, यहाँ थोड़ी सी वीडियो मेरी डिलीट हो गई थी, मैंने देखा नहीं था, डिलीट हो गई मेरे हाथ से ये वीडियो। बस कुछ नहीं किए थे, बटर और Peanut बटर था मेरे पास और बटर था, अमूल की बटर और Peanut बटर दोनों मैंने लिया था। पूरी क्वांटिटी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी। और दोनों को पहले एक मिनट फेंटी थी, उसके बाद मैंने जागरी पाउडर डाल के यानी गुड़ की पाउडर डाल के मैंने यहाँ फेंट लिया। इसके बाद मैं यहाँ एसेंस डालूंगी और मैं बना रही हूँ Peanut बटर। Peanut बटर के मैं बना रही हूँ यहाँ पर cookies, पीनट cookies बना रही हूँ। तो यहाँ मैं कंडेंस मिल्क डाल डाल दी हूँ। पूरी क्वान्टिटी में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, आप वहाँ से जाके ज़रूर आप बना लेना। तो मेरे पास इसमें एक ही चम्मच था तो मुझे इतना ही डालना था, वन टी बी एस पी डालना था, तो मैंने डाल के फिर से इसे फेंट लिया। टोटल मैंने जागरी पाउडर और बटर को लगभग यहाँ दो से तीन मिनट मैंने बीटर से फेंटा है। तो पहले मैंने बटर फेंटा, उसके बाद मैंने जागरी पाउडर डाला, एसेंस डाला, फिर उसके बाद मैंने डाला कंडेंस मिल्क, फिर इसे फेंट लेंगे। स्मूथ एक क्रीम के जैसे इसे रेडी करेंगे। तो जैसे ही फेंट लेगा ना, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो लगभग ये पूरी फेंट के रेडी हो गई है और ये cookies बहुत हेल्दी है, बहुत टेस्टी है। अगर आपके पास बटर नहीं है तो पूरी Peanut बटर में बना सकते हैं। अगर बटर हो तो सबसे अच्छी बात है, बटर ना हो तो पूरी की पूरी Peanut बटर में बनाइए। जितनी ड्राई चीज़ें थी सबको मैं छन्नी से छान के इसमें ले ली थी बाउल में। पहले इसे छन्नी से छान ली थी। मैं नहीं चाह रही थी कि वीडियो ऐसे दिखाऊं, पर मुझे लगा कि वीडियो है मोबाइल में, पर वो रिकॉर्ड करने के बावजूद वो डिलीट हो गई थी। तो इसके लिए प्लीज़ प्लीज़ सॉरी, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी स्किप हो गई है। कुछ नहीं करी थी, जैसे सारी cookies बनाते हुए वैसे ड्राई चीज़ों के एक बार छन्नी में छान लीजिए और लिक्विड में ड्राई को डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक डो बना लीजिए। डो बनाने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, फिर इसे cookies बनाएंगे। पर ये cookies ज़रूर बनाना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखना, मैं टोटल इंग्रेडिएंट्स वहाँ लिख दूंगी। यहाँ मैंने लिया है बादाम को चॉपर में चॉप्ड करके, मैंने वन टी बी एस पी यहाँ डालना बस आपको दिखाने के लिए, अगर नहीं डालना आप मत डालिए। तो क्या होता है Peanut बटर में लोग ना पीनट यानी मूंगफली को भून के रोस्ट करके क्रश करके इसमें डालते हैं। पर फिलहाल मेरे पास पीनट मतलब कि मैंने नहीं क्रश किया, नहीं भूना उसको, तो मैं यहाँ क्या करी बादाम डाल दी थी, क्योंकि मुझे बताना था आपको और घर के लिए मुझे चाहिए। ऑर्डर जब किसी की रहती है तो मैं उसमें मूंगफली को भून के रोस्ट करके छील के छिलका निकाल के फिर चॉपर में चॉप्ड करके डाल देती हूँ, लगभग दो से तीन टी बी एस पी इतनी मेजरमेंट के हिसाब से। आपको डालना है तो डालिए, नहीं डालना है तो मत डालिए। तो सारा डो में रेडी करने के बाद लगभग 25 से 30 ग्राम की एक गोले बनेगी, यानी एक cookies बनती है कम से कम 25 और 30 ग्राम के बीच में। तो मैंने बादाम को भी चॉपर में जो चॉप्ड किया था ना, मैं प्लेट में फैला के आपको दिखा रही हूँ कि ऐसे आपको करना है। पर आपको बनाना है पीनट यानी मूंगफली से, क्योंकि Peanut बटर की है, पीनट cookies है, तो दिखना चाहिए कि हाँ ऊपर पीनट है।
इसलिए अगर आपको घर में चाहिए, अगर बादाम डालना चाहते हैं तो बादाम को रोस्ट करके चॉपर में चॉप करके ले लीजिए। तो ऐसे ऊपर सजा के आप ज़रूर देना। अगर आपको सेल करना है ना तो ऊपर डेकोरेशन बहुत ज़रूरी है। लाख आप अंदर डाल ले, कोई नहीं जानेगा। अंदर कम भी डालेंगे चलेगा, पर ऊपर ज़रूर चाहिए डेकोरेशन के लिए। तो ऐसे मैं टोटल देखिए बना ली थी। टोटल मैंने बना के रेडी कर ली थी ट्रे में और कम से कम आधी इंच की गैप चाहिए। और ये जो चार है ना, सिंपल सादा बनाई थी मैंने, इसमें कुछ भी नहीं लगाया था। तो पूरा मैं बेक करके लाती हूँ और बेक किस पे करना मैं ये भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको बता दूंगी, आप वहाँ से देख लेना। टेम्परेचर में बता दूंगी। देखिए पूरी बेक होके मेरी आ गई cookies और इतनी अच्छी cookies लगती है, टेस्टी क्या बताऊँ कि ये देखिए पूरी कितना ऐसे ही बनती है, थोड़ी सी सॉफ्ट रहेगी। तो चलिए फ्रेंड, कल फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।